प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी का चैनल पर हार्दिक स्वागत है। प्यारे विद्यार्थियों, फर्स्ट बुक इंग्लिश कंपलसरी की फ्लेमिंगो, जिसका तीसरा चैप्टर है Deep Water, और हम आज Deep Water के एमसीक्यू मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन लगभग 60 क्वेश्चन के आसपास हम हल करने वाले हैं, महत्वपूर्ण प्रश्न। और आपको जैसा विदित है, अब की बार सिलेबस के अंदर 12 प्रश्न है वो आपके एमसीक्यू के आएंगे, तो हर लेसन से एक या दो प्रश्न जरूर आने वाले हैं। पढ़ना शुरू करें उससे पहले वीडियो को लाइक करें। अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें और घंटे का निशान दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। सबसे पहले पहला प्रश्न आपके सामने, <clears throat> who is the writer of Deep Water? Deep Water पाठ के राइटर कौन है? William Douglas, Alphonse Daudet, Anees Jung, Selma Lagerlof. तो इसमें आपका ए ऑप्शन है विलियम डगलस, ए उत्तर हो गया। आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। दूसरा प्रश्न आपका देखिए, this chapter is a narrative, एक वर्णन है, ए बायोग्राफी एक जीवनी है, या ए ट्रेवलॉग है, या एन ऑटोबायोग्राफी है। तो ये ऑटोबायोग्राफी आत्मकथा, विलियम डगलस खुद अपना जीवन वृत्तांत सुनाता है जिसे आत्मकथा कहते हैं। तो उत्तर हो गया आपका डी, एन ऑटोबायोग्राफी। प्रश्न नंबर तीन, name the pool William Douglas mention in the chapter, यानी उस पूल का नाम बताना है जिसका विलियम डगलस ने मेंशन माने होता है वर्णन करना, इन द चैप्टर, चैप्टर में वर्णन किया कि चैप्टर में वर्णित विलियम डगलस द्वारा चैप्टर में वर्णित पूल का क्या नाम है? Titan pool, Yakima pool, YMCA pool और टिन अवे पूल। तो आपको पता है वो है वाईएमसीए, यानी सी उत्तर है, सी उत्तर है। क्वेश्चन नंबर चार देखिए, What revived unpleasant memory to the author? What revived, revived माने होता है दोबारा याद आना, अनप्लीजेंट देखो प्लीजेंट माने होता है खुश और अनप्लीजेंट होता है बुरी मेमोरी यादाश्त टू द ऑथर। लेखक को कौन सी बुरी यादाश्त बार बार याद आ रही थी या उजागर हो रही थी? तो पहला है option A, his introduction to the YMCA swimming pool, उसका वाईएमसीए पूल के साथ परिचय, his introduction to the YMCA college, college के साथ both A B, his introduction to Yakima river. तो ये था his introduction to the YMCA swimming pool, यानी ए उत्तर है आपका। चौथे का उत्तर क्या है? ए उत्तर है। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर पांच की ओर। प्रश्न नंबर पांच में क्या दे रखा है? What did the author try to learn by aping other boys? What did the author, लेखक क्या करता है, ट्राई टू लर्न सीख बाई एपिंग नकल करके अदर बॉयज, अन्य लड़कों की नकल करके लेखक क्या सीखने की कोशिश करता है? राइटिंग नीटली, अच्छा लिखना, डांसिंग नृत्य, स्विमिंग तैरना, राइडिंग ए बाइसिकल, बाइसिकल चलाना। तो ये आपका सी उत्तर है, स्विमिंग यानी तैराकी सीखता है, सी उत्तर हो गया। प्रश्न नंबर छह, How did the author prepare himself for swimming? How did the author, लेखक ने प्रिपेयर तैयार किया, हिमसेल्फ खुद को, फॉर स्विमिंग तैर तैरने के लिए। हाउ मतलब कैसे, लेखक ने तैरने के लिए अपने आप को किस प्रकार से तैयार किया? विथ न्यू वाटर विंग्स, नए पंखों के साथ, बिल्कुल ये भी उत्तर है। Trying to learn by aping other boys, अन्य लड़कों की नकल करके, ये भी बात सही है। वॉचिंग अदर बॉयज, अन्य लोगों को देखकर, ये भी सही बात है। तो डी उत्तर हो गया, all of the above, D उत्तर हो गया। आगे देखो सात नंबर प्रश्न, what did the author start feeling after two और three times in the pool? What did the author, लेखक को स्टार्ट शुरू में फीलिंग महसूस हुआ आफ्टर टू और थ्री टाइम्स, दो या तीन बार इन द पूल, पूल के अंदर। जब वो पूल के अंदर जा रहा था तो आरंभ में दो तीन बार उसको कैसे महसूस हुआ था? तो फील एट ईज यानी कठिनाई महसूस हुई थी, फील फियर भय, या फील कॉन्फिडेंस आत्मविश्वास, या नथिंग कुछ नहीं। तो उसको परेशानी हुई थी, उसको क्या हुई थी? परेशानी हुई थी। तो आपका उत्तर क्या हो गया? ए हो गया, आपका उत्तर हो गया ए। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर आठ की ओर। Pick out the word which means the same as misadventure. Misadventure माने होती है दुर्घटना, मिस एडवेंचर तो यहाँ यही बताया कि ऐसा शब्द जिसका अर्थ है मिस एडवेंचर दुर्घटना। तो इवेंट घटना होती है, एक्सीडेंट दुर्घटना, एपिसोड ये घटना अपने अक्यूरेंस। तो इसमें आपका बी उत्तर है। कौन सा उत्तर है? बी। एक्सीडेंट माने भी दुर्घटना होती है और मिस एडवेंचर माने भी दुर्घटना होती है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। <clears throat> अगला प्रश्न आपका देखिए क्या है, प्रश्न number now, Who came to William Douglas at the YMCA swimming pool? Who कौन came to William Douglas at the YMCA pool, यानी विलियम डगलस, या कह सकते हैं अपने कि who came कौन आया to William Douglas, William Douglas के पास at the YMCA swimming pool, YMCA swimming pool में कौन आया था? इंस्ट्रक्टर आया था, ये बिग ब्रूसर ऑफ बॉय यानी एक मजबूत लड़का आया था, the owner of YMCA pool, owner तो मालिक, वाईएमसीए पूल का मालिक आया था, या नन कोई नहीं आया था। तो वो आया था एक बड़ा सा लड़का, ताकतवर मस्कल वाला। देखो आपका बी उत्तर है, कौन सा उत्तर है? बी उत्तर है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, प्रश्न नंबर दस, He was a beautiful specimen, specimen नमूना, तो एक ब्यूटीफुल सुंदर नमूना कह सकते तो वो फिजिकल शारीरिक नमूना था या मेंटल था या स्पिरिचुअल था, बहुत ए बी, तो वो फिजिकल था, शारीरिक रूप से यानी मजबूत व्यक्ति था। कौन? वो लड़का। तो ये कह सकते हैं कि he was a beautiful physical specimen.
आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर ग्यारह की तरफ। प्रश्न नंबर ग्यारह क्या है? What was true about the other boy, दूसरे लड़के के बारे में सत्य क्या बात है। ट्रू मतलब सत्य, यानी what was true, क्या सत्य है अबाउट the other boy, दूसरे लड़के के बारे में। He had thick hair on his chest, thick मतलब घने हेयर, बाल ऑन his chest छाती पर, यानी उसकी छाती पर घने बाल थे, ये बात भी सही थी। He was eighteen years old, वह अठारह वर्ष का था, ये बात भी सही थी। He was muscular, तो उसकी जो यानी मस्कुलर होता है जो अपने शरीर की त्वचा होती है उसमें से मजबूती, जैसे पहलवानों की जो त्वचा बाहर निकली होती है ना, तो उसको कहते हैं। तो सी हो गया और D all of the both सब बी, यानी सभी होगा आपका उत्तर, डी उत्तर होगा। कौन सा उत्तर होगा आपका? डी उत्तर होगा, मांसपेशियां जिसकी मजबूत हो। प्रश्न नंबर बारह देखिए, He tossed Douglas into the pool towards its shallow end, middle edge, deep end. कि ही उसने ठोस उछाला डगलस को इनटू the pool, pool के अंदर उछाला, टुवर्ड्स की ओर, इट्स इसके सेलो एंड यानी छिछले किनारे की तरफ, मिडल बीच में, एज किनारे पर, या डीप एंड गहरे किनारे की ओर। तो उसने गहरे किनारे की ओर उछाला था। तो आपका उत्तर क्या हो गया? डी हो गया, उत्तर हो गया डी। अगला प्रश्न तेरह नंबर प्रश्न, Though Douglas was frightened, he was not afraid to die, going to strive out of his wits, able to shout to help. देखो यद्यपि डगलस भयभीत हो गया, फ्राइटेड होता है भयभीत हो गया, भयभीत हो गया था, यद्यपि डगलस भयभीत हो गया था, he was not यानी अफ्रेड टू डाई, वह मरने से नहीं घबराता था, गोइंग टू स्ट्राइव या out of his wits, out of his wits आपका उत्तर है। आउट ऑफ his wits होता है कि उसकी बुद्धि ने काम करना बंद नहीं किया, यानी सी उत्तर है आपका। उत्तर कौन सा है? सी है। और प्रश्न नंबर चौदह, when his feet would hit the bottom Douglas plan to, जब उसके पैर है वो बॉटम के टकराएंगे तो डगलस का प्लान था, क्या प्लान था? To make a big jump, बड़ा जंप लेने का, लाई डाउन लेट जाने का, स्टार्ट his stroke प्रहार करने का, या फ्लोट तैरने। तो देखो इसमें उसका एक बड़ा सा जंप करने का प्लान था, तो आपका उत्तर हो गया ए। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर पंद्रह, find out the word which means the same as a pushed under water. Push मतलब धक्का देना, अंडर वाटर पानी के अंदर धक्का देना। तो ब्रूसर, रिपलिंग, ब्रूसर होता है मजबूत और रिपलिंग होता है लहरावदार, डकट धकेलना, विट्स बुद्धि, यानी डक, डक माने वैसे गोता लगाना, डक माने क्या होता है? गोता लगाना। तो पानी के अंदर धकेलना का मतलब होता है गोता लगाना, यानी सी उत्तर हो गया डकड। प्रश्न नंबर सोलह, pick out the word which means the same as waved his hands. Waved his hands यानी अपने हाथों को लहराना। पैरालाइज्ड, फ्लेडेड, थ्रॉब्ड, स्ट्रेटजी, हाथों को लहराना, तो यहाँ पर पैरालाइज तो पोलियोग्रस्त होना होता है, थ्रोब्ड घबरा जाना, स्ट्रेटजी रणनीति बनाना, ये है फ्लेडेड बी फैलाना हाथों को, तो बी उत्तर हो गया आपका। प्रश्न नंबर सत्रह देखिए क्या है, what did Douglas try to do. What did Douglas, Douglas ने क्या ट्राई कोशिश की थी टू do करने की, डगलस ने क्या करने की कोशिश की थी? To pull his legs up, अपने पैरों को ऊपर लाने की, to pull his arm up, अपने हाथों को ऊपर लाने की, टू रेज his head, अपने सिर को ऊपर उठाने की, या नथिंग कुछ नहीं। तो उसने अपने टांगों को ऊपर लाने की कोशिश की थी, जो पैरालाइज जैसे हो गए थे वो आ नहीं रहे थे, यानी ए उत्तर है आपका। उत्तर क्या है आपका? ए है। अगला प्रश्न है आपका, who heard Douglas scream. Douglas की आवाज किसने सुनी? स्क्रीम होते चीखें, डगलस की चीखें किसने सुनी थी? तैराकों ने, लोगों ने, पानी ने और उसकी माँ ने। तो उसमें कहा गया ना कि उसकी चीखें पानी के सिवा किसने नहीं सुनी, तो आपका उत्तर क्या हो गया? सी हो गया। उत्तर हो गया आपका C, water. Next question number nineteen, what happened with his legs. उसकी टांगों के साथ क्या हुआ? They hung as dead weight, they got paralysed, they became rigid. They hung as dead weight यानी एक मृत व्यक्ति के वजन के समान लटक गई, पैरालाइज्ड हो गई, पोलियोग्रस्त हो गई, काम करना बंद कर दिया, बिकेम रिजिड कठोर हो गई। तो ये सारी बातें सही है, तो आपका उत्तर क्या हो गया? डी हो गया। Next twenty number question, what is the meaning of thrash. What is the meaning of thrash. Thrash होता है प्रहार करना। हिट विथ स्टिक लाठी से प्रहार करना, हिट विथ फोर्स ताकत के साथ, हिट विथ हैंड्स हाथों से प्रहार करना, हिट विथ लेग्स टांगों से प्रहार करना। तो थ्रेस का है हाथों से प्रहार करना, यानी सी उत्तर हो गया। Next twenty one, what had Roosevelt said. Roosevelt ने क्या कहा था? What had Roosevelt said, Roosevelt ने क्या कहा था? तो रूजवेल्ट ने कहा all we have to fear is fear itself, यानी ए उत्तर है आपका।
Next twenty two, who was Roosevelt? Roosevelt कौन था? William Douglas friend, William Douglas का दोस्त, ex president of America, America का एक्स प्रेसिडेंट यानी पूर्व प्रेसिडेंट, एंड इंस्ट्रक्टर और एक प्रशिक्षु, या फिर बोथ ए एंड बी। तो आपका उत्तर है विलियम डगलस का मित्र और एक्स प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका, यानी रूजवेल्ट अमेरिका के क्या थे? राष्ट्रपति थे और डगलस के दोस्त थे। तो आपका उत्तर हो गया डी। उत्तर क्या हो गया? डी हो गया। Next the Yakima river was killer, haunted, treacherous, bouncing. तो ट्रेचरस यानी छिछली कह सकते हैं अपनी, सी उत्तर हो गया। ये आपकी पुस्तक में ऑप्शन है treacherous, the Yakima river was treacherous. Next twenty four, Y M C stands for, Y M C stands है वो किसके लिए है, यानी इसका पूरा नाम क्या है? तो यंग मैन तो सभी में है, और Christians, Christopher, Christians, Christians, authority, association, army और एसोसिएशन। तो यहाँ पर है यंग मैंस क्रिश्चियन एसोसिएशन, याद रखना है आपको, young men's Christian association. Young युवा, मैन व्यक्तियों का, क्रिश्चियन ईसाइयों का, एसोसिएशन संगठन, यानी कह सकते हैं युवा ईसाई संगठन। तो डी उत्तर हो गया आपका। उत्तर कौन सा हो गया? डी हो गया। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। Next twenty five, where is Yakima river situated? Yakima river है वो कहाँ पर स्थित थी? In Washington the US city, in California the US city, in New Zealand the US city, in Chicago the US city. तो यहाँ पर है in Washington the US. A उत्तर है आपका वाशिंगटन, जो यूएस की कैपिटल है। Next twenty six, the author had an aversion to water, height, depth, loneliness. यानी इसको किस बात का भय लगता था ऑथर को? पानी का। तो ए उत्तर हो गया छब्बीसवें का। देखो यही कहा गया कि लेखक को किस प्रकार का डर था, पानी का, ऊंचाई का, गहराई का, अकेलेपन का। तो उसको पानी का डर था। Next twenty seven, how old was the big Bruiser? यानी वो बिग ब्रूसर मतलब बड़ा ही मजबूत जो लड़का था वो कितनी उम्र का था? ट्वेल्व, बारह वर्ष का, फिफ्टीन, पंद्रह ईयर्स, सिक्सटीन ईयर्स, सोलह वर्ष का, या एटीन ईयर्स, अठारह वर्ष का था। तो बताया गया ना अठारह वर्ष का। डी उत्तर हो गया आपका। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। Question number twenty eight, hi skinny, अरे बच्चे, How had you like to be ducked, क्या तुम गोता लगाना पसंद करते हो? Who said this words, ये शब्द किसने कहे थे? वर्णनकर्ता ने, वायुवंशीय पर लोगों ने, द बिग ब्रूसर यानी बड़े से लड़के ने, मजबूत लड़के ने, नरेटर्स फादर और वर्णनकर्ता के पिताजी ने। तो उस बिग ब्रूसर ने कहा था जिसने उस विलियम डगलस को पानी के अंदर फेंक दिया था। तो उत्तर आपका क्या हो गया? C. Next 29, what was the depth of the pool at the end? Pool at the end, किनारे के ऊपर या किनारे की ओर उस पूल की जो गहराई थी वो कितनी थी? गहराई की बात की तो वो थी 9 फीट, 7 फीट, 10 फीट या 8 फीट, तो वो थी 9 फीट। आपका उत्तर है ए। आपका उत्तर क्या है? ए है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। Question number 30, what is the story deep water speaking about? What is the story, क्या कहानी है Deep Water स्पीकिंग अबाउट? और ये जो Deep Water है वो किसके बारे में बात की जाती है कि people of fear of people, लोगों का भय, फियर ऑफ स्विमिंग तैरने का भय, fear of water and way to overcome it, यानी पानी का डर और उसके बाद उस पर विजय हासिल करना, और कम होता है विजय हासिल करना, तो यही है, यानी सी उत्तर है। देखो डी नहीं है यहाँ पर, सी है, ये ऑप्शन गलत दे दिया है, यही आपका उत्तर है। पानी का पहले भय लगता है और उसके बाद पानी पर जीत पाई जाती है, तो सी उत्तर हो गया आपका 30 नंबर का। 31 number, where did the writer go when he was 3 और 4 years old in the story? Where did the writer go, लेखक कहाँ गया, व्हेन जब ही वाज, वह 3 या 4 वर्ष का था, इन द स्टोरी कहानी में, इस कहानी में वो 3 या 4 वर्ष का था, वो कहाँ गया था? वाशिंगटन गया था, कनाडा गया था, न्यूजीलैंड गया था या कैलिफोर्निया गया था? तो वो कैलिफोर्निया गया था अपने पिताजी के साथ। अपने पाठ में पढ़ा होगा कि जब वो 3-4 वर्ष का था तो अपने पिताजी के साथ कैलिफोर्निया गया था, वहाँ पानी में गिर गया था और पानी उस ऊपर से बहने लगा तो वो डर गया था पानी से, तो पानी का भय उसके दिमाग में पहले से था। आपका उत्तर हो गया डी। नेक्स्ट है, what is the haunting the author? Author को किसका डर लगता था या किस प्रकार की परेशानी थी? Terrible experience in the pool, pool का जो भयानक अनुभव था उसके बारे में ये उत्तर है। गोस्ट भूतों का नहीं डर लगता था, माँ के शब्दों का नहीं लगता था, पुश बाय यंग बॉय एक लड़के के द्वारा धकेले जाने का भी डर नहीं लगा, लेकिन उसका जो एक पूल के अंदर भयानक एक्सपीरियंस अनुभव हुआ, जो नीचे गया ऊपर आया, उससे वो भयभीत हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है 33, What were the author's feeling while drowning in the pool? Terror in fear of death, terror in swimming, terror of being pushed, none. Terror in fear of death. Option number A आपका उत्तर है। टेरर आतंक, इन फियर ऑफ डेथ मृत्यु का, मृत्यु के भय का भय, या यूं कह सकते हैं मृत्यु के भय का आतंक। नेक्स्ट आगे।
Thirty four, what strategy did the author remember while he was drowning in the pool? Strategy होती क्या होती है? स्ट्रेटजी होती है रणनीति। रिमेम्बर याद, ड्रोनिंग यानी डूबना। जब लेखक डूब रहा था तो उसको कौन सी रणनीति याद थी, किस रणनीति का वो पालन कर रहा था? To try to jump and push himself up, jump मारकर वापस ऊपर आ जाना। टू शाउट फॉर हेल्प, सहायता के लिए चिल्लाना। टू होल्ड रोप्स, रस्सियां पकड़ना। टू कॉल द इंस्ट्रक्टर, और उस प्रशिक्षण को, प्रशिक्षक को याद करना। तो भाई जंप मारना और ऊपर की ओर धकेल देना, यानी ए उत्तर है आपका। उत्तर कौन सा है? ए उत्तर है। नेक्स्ट है thirty five, how many times did Douglas try to come to the surface of the pool? How many times, कितनी बार डगलस ने जो आपका पूल है उसके ऊपर सरफेस सतह पर आने की कोशिश की थी? विलियम डगलस ने पूल के सतह पर आने की कितनी बार कोशिश की थी? ट्राई टू कोशिश की थी, twice, once, thrice, four times, दो बार, एक बार, तीन बार, चार बार। तो उसने तीन बार कोशिश की थी। कितनी बार कोशिश की थी? तीन बार। तो उत्तर क्या हो गया आपका? सी हो गया। आगे बढ़ते हैं question number thirty six, what lesson did Douglas learn from his experience of drowning? कि what lesson, कौन सा अध्याय, did Douglas learn सीखा from his experience of drowning, यानी अपने डूबने के अनुभव से उसने क्या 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 शिक्षा ली या क्या सीखा। लर्न स्विमिंग, तैरना सीखा। लव ऑफ स्विमिंग, तैराकी से प्रेम करना सीखा। स्विमिंग इन नॉट डिफिकल्ट, तैरना कोई मुश्किल नहीं है। या फेस द फियर, भय का मुकाबला करो या भय का सामना करो। तो उसने भय का सामना किया। तो डी उत्तर है। कौन सा उत्तर है आपका? डी उत्तर है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न number thirty seven, what was the colour of the pool water when Douglas was in it? Dirty yellow, clear blue, dirty off white, dirty blue. क्या पूछा गया है कि what was the colour of the pool water when Douglas was in it? जब डगलस अंदर था तो उस पूल के पानी का रंग कैसा था? डर्टी येलो यानी गंदा पीला रंग का, क्लियर ब्लू साफ नीला, डर्टी ऑफ वाइट सफेद गंदा, डर्टी ब्लू नीला गंदा। तो वो था डर्टी येलो, आपका ए उत्तर है। Next question thirty eight, why did Douglas had to walk with bare legs? Why did Douglas, Douglas क्यों हैट नफरत करता था टू वॉक चलने में, विथ बेयर लेग्स नंगे टांगे, यानी नंगी टांगों के साथ या नंगा होकर चलने में, या यूं कह सकते हैं अपने तैरने में नफरत क्यों करता था? Because of ugly looking legs, टांगे भद्दी दिखती थी। बिकॉज ऑफ फैट लेग्स, टांगे मोटी दिखती थी। बिकॉज ऑफ स्किन कलर, त्वचा का रंग दिखता था। बिकॉज ऑफ स्किनी लेग्स, यानी जो टांगों की त्वचा है वो दिखाई देती थी। बिल्कुल ये सही है, डी उत्तर आपका। ये पाठ के अंदर लिखा हुआ है, पाठ के अंदर लिखा हुआ है, तो आपका उत्तर क्या है? डी है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। Question number 39, I flooded at the surface of water, what is the meaning of flooded in the sentence? मैंने जो पानी की स्थिति थी वहां पर प्रहार किया। What is the meaning of flooded in the sentence? Flooded का अर्थ क्या है? टू स्ट्राइक विथ, प्रहार करना, टू कीप रखना, टू कम आना, टू स्विम तैरना। तो प्रहार करना है। आपका उत्तर क्या हो गया? ए हो गया। Next question 40, what does deep water signify? Signify इंगित करना। Deep Water किस ओर सिग्निफाई करता है, किस ओर इंगित करता है? डेप्थ ऑफ सी, समुद्र की गहराई, ब्यूटी सुंदरता, डेप्थ ऑफ ओशियन, ओशियन मानी तो समुद्र होता है, महासागर कह सकते हैं, महासागर की गहराई, या फ्रेंटिक तो भय। तो बिल्कुल ये डी आपका उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 41, what was the series of emotions and fears that Douglas experienced when he was drowning in the pool? कि what were the series of emotion, किस प्रकार की भावनाएं एंड फियर्स भय with that Douglas experience, Douglas ने अनुभव किया जब वो तालाब में डूब रहा था। कॉन्फिडेंस, आत्मविश्वास बिल्कुल नहीं था, ओवर कॉन्फिडेंस ये भी नहीं था, फियर भय ये भी नहीं था, mixed feeling of confidence and fear, mixed feeling थी कॉन्फिडेंस और फियर, यानी डर की और भय की दोनों की मिक्स्ड फीलिंग आ रही थी। तो ये आपका डी उत्तर है। कौन सा उत्तर है? डी है। डर उसे लग रहा था कि अब मेरा शरीर काम नहीं कर रहा है, और एक्सप्री जो कॉन्फिडेंस था कि मैं नीचे जाऊंगा और वहां से पैर लगा के जंप लगा के ऊपर आ जाऊंगा, तो आपका डी उत्तर हो गया। Next 42, suddenly Douglas saw light in the water, what did that mean? अचानक डगलस ने रोशनी देखी पानी के अंदर, सो लाइट रोशनी देखी इन द वाटर पानी देखी, व्हाट डिड दैट मीन, इसका मतलब क्या है? Some people came with a torch, कुछ लोग टॉर्च लेके आए, ये नहीं है। There was a bulb in the water, पानी में एक बल्ब था, ये भी नहीं। He was coming out of the water, वह पानी से बाहर आ रहा था, ये हो सकता है। He saw light was coming from heaven, और उसने देखा कि स्वर्ग से लाइट आ रही है, ऐसा कुछ नहीं था। बकवास ऑप्शन है, केवल सी ही आपका उत्तर है।
He was coming out of the water. Next 43, why did Douglas cease all efforts? Cease मतलब रुक जाना। डगलस के जो ऑल एफर्ट, एफर्ट माने क्या होता है? प्रयास। डगलस के सारे प्रयास क्यों रुक गए थे? He felt as if he was going to become a unconscious. उसे महसूस हुआ कि मानो कि वह अब बेहोश होने जा रहा हो। He did not want to live, वो जीना नहीं चाहता था। क्यों नहीं जीना चाहता था भाई? ये तो ऑप्शन हो ही नहीं सकता। He wanted to be in the water, वह पानी में रहना चाहता था, बिल्कुल नहीं है। He was already out of danger, वह खतरे से बाहर था, ये भी नहीं है। तो आपका उत्तर है ए। उत्तर कौन सा है आपका? ए है। Next 44, what did the boy say to the author? लड़के ने लेखक को क्या कहा था? I did the wrong thing, मैंने गलत किया। I did the right thing, मैंने सही किया। I will throw you again, मैं तुम्हें दोबारा फेंकूंगा। But I was only fooling, मैं तो केवल मजाक कर रहा था। तो वो तो यही कहा कह रहा था कि मैं तो मजाक कर रहा था। तो डी उत्तर हो गया। जिस लड़के ने लेखक को पानी के अंदर फेंका वो कह रहा था कि मैं तो केवल मजाक कर रहा था। 45, what was salmon trout bass? ये सैल्मन ट्राउट बास ये क्या है? काइंड ऑफ बोट्स, नाव के प्रकार है। काइंड ऑफ फिश मछली के प्रकार है। काइंड ऑफ स्विमिंग टेक्निक्स तैरने के प्रकार है, तैरने की तकनीक के प्रकार है, या ऑल ऑफ the above सभी है। तो ये मछलियों के सैल्मन ट्राउट बास ये मछलियों के प्रकार है। तो आपका उत्तर क्या हो गया? बी हो गया। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर 46 की ओर। How did the author feel when he walked back to his home after coming into his sense? How did the author feel? लेखक को कैसा महसूस हुआ व्हेन जब he walked back to his home after coming into his sense, यानी सब कुछ सेंस होने के बाद, यानी सब कुछ सही होने के बाद जब वो घर जा रहा था तो उसको कैसा महसूस हुआ? His legs were trembling, उसकी टांगें कांप रही थी। He was sad, वह दुखी था। He was weeping, वह रो रहा था। He had temperature, उसको बुखार थी। तो उसकी टांगें कांप रही थी। ए उत्तर है आपका। आगामी कई दिनों तक ऐसा हो रहा था, उसका शरीर कांप रहा था। Next 47, where did the author go in order to overcome his fear of water? Where did the author go in order to overcome his fear of water? यानी पानी के भय पर जीत प्राप्त करने के क्रम में लेखक कहाँ गया था? टू ए सी बीच, एक समुद्र के बीच पर, इनटू ए वेल, एक कुएं में, in the same pool where the accident took place, उसी स्थान पर जहां पर दुर्घटना हुई थी, Lake Wentworth in New Hampshire, New Hampshire की लेक वेंटवर्थ झील के अंदर गया था। तो बिल्कुल आपका उत्तर कौन सा है? डी, झील वेंटवर्थ गया था जो न्यू हैम्पशायर में है। डी उत्तर हो गया।
नेक्स्ट है 48, how did instructor make Douglas a good swimmer? By giving instruction, by pushing him into the pool, by making him watch others, by using belt and ropes. यानी क्या कहा गया कि हाउ डिड इंस्ट्रक्टर, यानी उस प्रशिक्षक ने मेक डगलस को बनाया गुड स्विमर। प्रशिक्षक ने डगलस को एक अच्छा तैराक कैसे बनाया? उसको निर्देश देकर, by pushing him into the pool, उसको तालाब में धक्का देकर, by making him watch others, दूसरे लोगों को देखकर, by using belt and ropes, यानी बेल्ट और रस्सी की सहायता से। तो बिल्कुल बेल्ट और रस्सी की सहायता करते हुए उसने उसको तैराक बनाया था, तो डी उत्तर हो गया। नेक्स्ट है 49, what was the stopping Douglas to get into the water of cascades? कि what was stopping, किसने रोक दिया या क्या रोकता है डगलस को to get into the water, पानी में जाने वो कास्केड, झरनों के पानी में जाने, कास्केड और झरना, झरनों के पानी में जाने के लिए जाने के लिए डगलस को कौन रोकता है? मेमोरीज ऑफ कैलिफोर्निया, कैलिफोर्निया की याद, मेमोरीज ऑफ वाशिंगटन, वाशिंगटन की याद, instruction given by his mother, उसकी माँ के द्वारा दिया गया निर्देश, memories full terror of in pool, और उस वाईएमसीए पूल की यादें। तो बिल्कुल वाईएमसीए पूल की जो यादें थी जिसमें एक लड़के ने उसको पानी के अंदर फेंका था, वो उसे झरनों के पानी के अंदर जाने से मना करता है, तैराकी से भी मना करता है, मछलियां पकड़ने से भी मना करता है। 50 number question, what distance Douglas covered while swimming across the Lake Wentworth? कितनी दूरी डगलस डगलस ने कवर की वाइल स्विमिंग तैरते हुए अक्रॉस द लेक वेंटवर्थ, यानी लेक वेंटवर्थ को पार करने के लिए विलियम डगलस ने कितनी दूरी तय की थी? 4 miles, 3 miles, 2 miles, 1 miles, 4 3 2 1, तो 2 मील, यानी कितने मील? 2 मील। तो आपका उत्तर क्या हो गया? C. Next 51, how could Douglas know that he was still alive? Douglas को कैसे मालूम हुआ कि वह अभी भी जिंदा है? His heart beating and head pounding told him, उसका हृदय धड़क रहा था और सिर उसको बता रहा था, यानी सिर दर्द कर रहा था। His legs were very active which told him, उसकी टांगें हैं वो बहुत ही एक्टिव थी जो उसको बताती हैं। He could plan to jump with foot, वह पैरों से उछलने की, की योजना बनाता है। नन ऑफ द वो कोई कुछ नहीं, तो उसका हृदय है वो धड़क रहा था। तो ए उत्तर हो गया आपका, उत्तर क्या हो गया आपका? ए हो गया। नेक्स्ट है 52, what did Douglas mother remind him? Douglas की मां उसे क्या याद दिलवाती थी? About the deep YMCA pool, about the treacherous Yakima river, about the drawings in YMCA pool, all of the above.
यानी about the treacherous Yakima river, यानी वाकिमा रिवर में होने वाली दुर्घटनाओं के बारे में याद दिलाती थी। तो बी उत्तर आपका हो गया। Next 53, how old was Douglas when he misadventure took place. Douglas कितने वर्ष का था जब उसके साथ ये दुर्घटना घटित हुई? टुक प्लेस होता है घटित होना और मिस एडवेंचर होगी दुर्घटना। Nine to ten years old, नौ दस वर्ष का, टेन टू इलेवन ईयर्स, दस ग्यारह वर्ष, इलेवन ट्वेल्व ग्यारह बारह, ट्वेल्व थर्टीन बारह तेरह। तो वो था दस ग्यारह वर्ष का, यानी बी उत्तर है आपका। कौन सा उत्तर है? बी, टेन टू इलेवन, दस ग्यारह वर्ष का था विलियम डगलस। पहले तो तीन चार वर्ष का था जब कैलिफोर्निया के बीच में उसके पिताजी उसको लेकर गए। Next 54, name the treacherous river mentioned in the chapter deep water. उस खतरनाक नदी का नाम बताइए जो Deep Water के अंदर वर्णित है। Bumping river, Thames river, Yakima river, Titan river. तो यह है याकिमा, सी उत्तर हो गया आपका। 55, which word does the 18 year old boy use while bullying the author at the poolside? Douglas, Brewster, Lanky, Skinny. कि which word does the 18 years old boy use while bullying the author at the poolside? जब बच्चा विलियम डगलस बैठा हुआ था तो 18 वर्ष का लड़का है वो किस प्रकार के शब्द बोलता है? डगलस उस लड़के को, किसको, विलियम डगलस को क्या बोलता है? डगलस बोलता है या ब्रूसर बोलता है या लैंकी या स्किनी? तो वो बोलता है उसको स्किनी। क्या बोलता है? स्किनी। तो आपका उत्तर हो गया डी। नेक्स्ट है 56, how long did it take for Douglas to perfect the art of swimming? How long did it take for Douglas to perfect the art of swimming? यानी आर्ट ऑफ स्विमिंग, तैराकी की कला परफेक्ट, सही, पूर्ण विलियम डगलस के लिए कौन सा समय सही था? अक्टूबर टू अप्रैल जिसमें उसने अपनी कला सीखी, October to March, October to February, October to December. तो वो तो अक्टूबर से अप्रैल था। ए आपका उत्तर हो गया 56 का। 57, what do you infer from the line the instructor was finished? कि what do you infer, ये क्या इंगित करता है? इन्फर इंगित करना from the the instructor was finished, instructor का इंस्ट्रक्टर वाज फिनिश्ड, इंस्ट्रक्टर समाप्त हुआ। तो यहाँ पर है उसका जो कार्य है वो समाप्त हुआ कि ही वाज एक्साइटेड, वह थक गया, ही स्टॉप्ड मिडवे, बीच में रुक गया, ही गेव अप, उसने छोड़ दिया, his task was complete, उसका कार्य कंप्लीट हो गया। तो आपका उत्तर क्या हो गया यहाँ पर? डी हो गया। कौन सा हो गया? डी।
नेक्स्ट देखो 58, how does the author describe going beneath the water the final time? How did the author describe, लेखक ने कैसे वर्णित किया गोइंग बीनेथ नीचे जाते हुए the water the final time, अंतिम बार जब पानी के अंदर नीचे जब लेखक जा रहा था तो उसका वर्णन किस प्रकार करता है। His head throbbed, उसका सिर कांपने लगा। He was paralysed with fear, भय से वो पैरालाइज्ड हो गया। His legs felt limp, उसकी टांगों ने काम करना बंद कर दिया। And blackness swept over his brain, और उसके दिमाग में ब्लैकनेस यानी कालापन सा छा गया। His lungs ached, उसके फेफड़े दर्द कर रहे थे। तो ये सी वाला ऑप्शन है, उसकी टांगों ने काम करना बंद कर दिया और दिमाग में कालापन सा छा गया था। Question number 59, which proverb, कौन सी कहावत most aptly describe the theme of the story deep water? Deep water के लिए कौन सा प्रोवर्ब है, मुहावरा या कहावत है वो उचित है। Slow and steady wins the race, धीमे लगातार रेस को जीतता है। Time and tide wait for none, समय और जबर किसी का इंतजार नहीं करते। A bad workman blames his tools, एक बुरा काम करने वाला है वो अपने हथियारों को दोष देता है। Where there is a will there is a way, जहां भी इच्छा हो वहीं रास्ता निकल आता है। तो ये डी, इसकी इच्छा थी कि उसको जीतना है, वहां रास्ता निकल आया। तो ये कहावत यहाँ पर या ये मुहावरा हो ठीक बैठता है। Question number 60, idioms, question number 60, when did Douglas finally conquer his fear? When कब did Douglas finally अंततः कंकर his fear, अपनी जीत पर कंकर मान होता है जीतना, his fear भय, अपने भय पर अंततः कब जीत हासिल करता है। When his instructor gave his approval, instructor उसको अप्रूवल यानी अनुमोदन दे देता है। When he tried tried swimming alone at different places, वह भिन्न भिन्न स्थानों पर तैराकी करता है उस वक्त। When he was able to put his face under the water, वह अपने चेहरे को या अपने सिर को पानी के अंदर रखने कर या पानी के अंदर रखता है तब। तो देखो उसमें ये हुआ था, when he tried swimming alone, उसने अकेले तैराकी की एट डिफरेंट प्लेसेस, भिन्न भिन्न स्थानों पर, उसके बाद उसने जीत हासिल की थी। Next 61, which statement aptly convey the message of the story deep water?
Deep Water कैसा मैसेज देती है? Fears are dangerous, old fears return, most fears are baseless, fears confines and limit one's scope. भय खतरनाक खतरा होता है, पुराना भय लौट आता है और अधिकांश भय होता है वो निराधार होता है। Fear confines and limit one's scope. भय होता है वह जो भी हमारा कार्य होता है या स्कोप होता है उसको लिमिट कर देता है, सीमित कर देता है। तो बिल्कुल ये उत्तर है भय के कारण। मान लो कि आपकी इच्छा हो कि आप रात्रि के अंदर घूमना चाहते हो, लेकिन आपको ऐसा लगता है कि रात्रि में भूत रहते हैं, तो उस भय ने आपकी उस इच्छा को सीमित कर दिया है। Next 62, the water was still and the tiled bottom was as blank and clean as a bath tub. तो बाथ टब की तरह बिल्कुल साफ, तो वो कैसा हो सकता है? सफेद हो सकता है। यहाँ ऑप्शन देखो, वाइट, ब्लू, ब्लैक, नन, यानी वाइट। ए आपका उत्तर हो गया। 63, with his hard work Douglas had conquered his fear of water, यानी कठोर परिश्रम के साथ डगलस ने पानी के भय पर जीत पा ली। Conquered Mount Everest, Mount Everest जीत लिया। Good got a good job, अच्छा जॉब मिल गया नन को। तो उसने क्या किया? ये उत्तर है पानी के भय पर जीत हासिल कर ली थी मेहनत के साथ। Next 64, now you can swim, अब आप तैर सकते। This words were spoken by, ये किसके शब्द थे? तो ये तो डगलस का जो इंस्ट्रक्टर था, प्रशिक्षक था, उसका थे। तो आपका डी उत्तर हो गया। कौन सा उत्तर हो गया आपका? डी उत्तर हो गया। नेक्स्ट है 65, a rope was attached to, rope को किसके साथ अटैच किया गया था? डगलस लेग, डगलस की टांगों से, डगलस आर्म उसके हाथों से, डगलस बेल्ट डगलस के बैट से, या किसी से नहीं। तो डगलस का जो बैट था उससे रोप, रोप मतलब रस्सी, रस्सी को अटैच किया गया था। तो पैंसठ का उत्तर है आपका C. Next 66, every time Douglas attempted to go inside water his legs would, प्रत्येक बार जब डगलस है वो पानी के अंदर जाता है उसकी टांगें would be shaky, make him run, help him keep afloat, be paralysed, यानी उसकी टांगें पैरालाइज्ड हो जाती है, काम करना बंद कर देती हैं। छियासठ का D. 67, when his feet would hit the bottom Douglas plan to, जब उसके पांव बॉटम पेंदे पे टकराई तो डगलस ने क्या योजना बनाई थी? जंप लेने की, लाई डाउन लेट जाने की, स्टार्ट स्ट्रोक फ्लोट, ये प्रश्न पहले भी आ चुका है। Make a big jump, jump लेने की कोशिश करना। Next, he tossed Douglas into the pool towards its, Douglas को पूल में किस तरफ फेंका गया था? गहरे और डीप एंड की ओर फेंका गया, तो डी उत्तर हो गया।
The introduction by the YMC swimming pool revived for Douglas. Douglas को क्या याद दिलाता है YMC pool? Childhood fear of water, बचपन का पानी का भय, ये उत्तर हो गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 70, अंतिम प्रश्न, what plan did Douglas make to learn swimming? तैराकी के लिए उसने क्या योजना बनाई? Plan to get an instructor, यानी एक प्रशिक्षक उसने लिया, प्रशिक्षक से उसने सीखा छोटे छोटे टुकड़ों के अंदर। तो इस प्रकार से आपके ये 70 प्रश्न, इसमें एक दो प्रश्न रिवाइज हो चुके हैं, बाकी अच्छे प्रश्न थे। प्यारे विद्यार्थियों, ये प्रश्न आपकी परीक्षा में आ सकते हैं क्योंकि 12 प्रश्न है वो आपके बोर्ड एग्जाम में आने वाले हैं। तो आप इन प्रश्नों को अच्छी तरीके से देखना, किसी प्रकार की कोई समस्या है तो वो भी कमेंट में आप बताना। यदि ये वीडियो आपको पसंद आया तो आप इसे लाइक कर दीजिए। अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, घंटे का निशान दबा दीजिए और 12वीं क्लास का अन्य विद्यार्थी उसको भी शेयर कर दीजिए ताकि वो भी पढ़ ले और उनके भी काम आए। प्यारे बच्चों, फिर मिलेंगे एक नई क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।